हेलो नमस्कार साथियों, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल maa Asha E S point में स्वागत है। मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th History के Chapter 2 के राजा किसान और नगर के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करने वाला हूं। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया हूं जिसमें इसके कुछ कुछ पॉइंटों को हमने बताए हैं। आज हम इसका Part 2 बना रहे हैं। अगर आपने PART1 नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप जा कर के उसको ज़रूर देखें। और आज हम उस वीडियो में हम अशोक सम्राट तक के विषय में हमने बताए हैं। अब उससे आगे हम इस वीडियो में बताएंगे, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से अंत तक देखेंगे। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम फिर शुरू करते हैं। अशोक के धम्म प्रचार के लिए क्या क्या इन्होंने हम ये सब ये सारे पॉइंट हमने बता चुके हैं। हाँ, अशोक के धम्म की मुख्य विशेषताएं तक हमने उस वीडियो में बताए हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि मौर्य साम्राज्य की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्थितियां। मौर्य साम्राज्य की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्थितियां क्या थी, इसके विषय में थोड़ा जानते हैं। तो इसका जो है ना सामाजिक जीवन, मौर्य साम्राज्य का जो सामाजिक जीवन था, अशोक के लेखों, कौटिल्य के अर्थशास्त्र, मेगस्थनीज की यात्रा विवरण से मौर्य काल के सामाजिक जीवन पर प्रभाव पड़ता है। कहते हैं अशोक के लेखों और कौटिल्य के अर्थशास्त्र, मेगस्थनीज की यात्रा विवरण से मौर्य काल के सामाजिक जीवन पर प्रभाव पड़ता है। सामाजिक वर्ग एक जाति प्रथा, कौटिल्य अर्थशास्त्र, आश्रम व्यवस्था की जानकारी। उसके बाद था क्षत्रिय एवं वैश्य प्रतिष्ठित लोग ब्राह्मणों के प्रति श्रद्धा का भाव रखते थे। मेगस्थनीज की इंडिका के अनुसार सात जातियों का उल्लेख है। दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर, सैनिक, निरीक्षण या सभासद। ये ये हो गया इसका सामाजिक वर्ग एवं जाति प्रथा, ये मौर्य काल का। अब वहाँ की अगर मौर्यकालीन स्थिति में अगर स्त्रियों की दशा की बात किया जाए तो स्वतंत्रता एवं समानता प्राप्त थी स्त्रियों को। स्त्रियों का पुनर्विवाह व तलाक की अनुमति थी। सार्वजनिक कार्यों में भाग लेने के लिए प्रतिबंध थी। स्त्रियां धार्मिक कार्यों को अपने पति के साथ पूरा करती थी। प्रशासन में स्त्रियां गुप्तचर का काम करती थी, सैनिक के रूप में प्रशिक्षित थी। आ, समाज एवं समाज का संपन्न वर्ग बहुपत्नी प्रथा को स्वीकार। आ, कुछ स्त्रियां वैश्याकृति के व्यवसाय के रूप में करती थी। इनको गणिका या रूपजीता कहा जाता था। चाणक्य के अनुसार वंश की रक्षा के लिए स्त्री किसी अन्य व्यक्ति से पुत्र उत्पन्न कर सकती थी। यूनानी लेखकों के अनुसार राजघराने की स्त्रियां आवश्यकता होने पर शासन सूत्र को अपने हाथों में ले सकती थी। अब अगर वहाँ की रहन सहन और वेशभूषा की बात किया जाए मौर्यकालीन स्थिति के बारे में, तो मकान जो भवन विलासिता पूर्ण होते थे। मौर्य साम्राज्य में प्रायः समृद्धि का काल रहा है। सूती वस्त्र पहनते थे, पहनावा भड़कीले व लाबादेदार थे। तड़क भड़क हीरे जवाहरात का शौक लोगों को भी था। अब अगर भोजन की बात किया जाए मौर्यकालीन, तो दूध, दही, घी और जौ चावल। कुछ लोग मांस व शराब का सेवन भी करते थे। भोजन स्वादिष्ट बनाया जाता था। बौद्ध धर्म के प्रभाव में आने के पश्चात मांस का सेवन कम हो गया था। कहते हैं कि जब से बौद्ध धर्म अस्तित्व में आया, उसके प्रभाव में आने के पश्चात मांस का मांस का सेवन कम हो गया था। मेगस्थनीज लिखते हैं कि जब भारतीय लोग भोजन करने बैठते थे तो प्रत्येक सदस्य के सामने तिपाई आकार की मेज रख दी जाती थी, जिसके ऊपर सोने के प्याले में सबसे पहले उबले चावल और उसके बाद पकवान परोसे जाते थे। ये मेगस्थनीज जी बताते हैं। अगर मनोरंजन की बात किया जाए तो नृत्य, संगीत, गायन, नट, घुड़दौड़, पशुओं का युद्ध, नौकायान, जुआ, धनुर्विद्या समाज में प्रचलित था। आर्थिक जीवन मौर्य साम्राज्य की अर्थव्यवस्था कृषि, पशुपालन व वाणिज्य पर आधारित थी, जिनको सम्मिलित स्पर्शवर्ता कहा जाता था। मौर्य साम्राज्य का पतन के कारण अब जानेंगे मौर्य साम्राज्य के पतन का क्या क्या कारण था, क्या कारण था कि उसका अस्तित्व मिट गया। निलंब एवं आयोग उत्तराधिकारी, केंद्र शासन की निर्बलता, साम्राज्य का प्रशासन, प्रांतीय शासकों का अत्याचार, अत्याचारी शासक, दरबार के षड्यंत्र, आर्थिक कारण, ये सब कारण था मौर्य साम्राज्य के पतन का। बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ऐसे प्रश्न आपको आ, पाँच मार्क में पूछा जाएगा। क्या मौर्य साम्राज्य महत्वपूर्ण है? आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या मौर्य साम्राज्य महत्वपूर्ण है, तो नवीं शताब्दी में जब इतिहासकारों में जब भारत के प्रारंभिक इतिहास की रचना शुरू हुई तो मौर्य साम्राज्य को इतिहास का मुख्य काल माना गया। इस समय भारत गुलाम था और कहते हैं इस समय भारत क्या था? गुलाम था। अद्भुत कला का साक्ष्य।
मूर्तियां साम्राज्य की पहचान था, ABHILEKH दूसरों से अलग था और अशोक एक महान शासक था। मौर्य साम्राज्य 150 वर्ष तक ही चल पाया। कहते हैं कि मौर्य साम्राज्य जो है 150 वर्ष तक ही चल पाया। दक्षिण के राजा और सरदार, अब जानेंगे दक्षिण के राजा और सरदार। दक्षिण भारत में जैसे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल में चोल, चेर एवं पांड्य जैसे सरदारियों का उदय हुआ। ये राज्य समृद्ध तथा स्थायी थे। प्राचीन तमिल संग्राम ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है। सरदार राजा लंबी दूरी के व्यापार से राजस्व जुटाते थे। इसमें सातवाहन राजा भी थे। सरदार और सरदारनी। सरदार एक ताकतवर व्यक्ति होता है जिसका पद वंशानुगत भी हो सकता है एवं नहीं भी। उसके समर्थक आ, उसके खानदान के लोग होते हैं। सरदार के कार्यों में विशेष अनुष्ठान का संचालन, युद्ध के समय नेतृत्व करना एवं विवादों को सुलझाने में मध्यस्थता की भूमि निभाना सम्मिलित है। वह अपने अधीन लोगों से भेंट लेता है जबकि राजा लगान वसूली करते हैं एवं अपने समर्थकों में उस भेंट का विवरण करता है। सरदारी में प्रायः कोई अस्थायी सेना अथवा अधिकारी नहीं होते हैं। नेक्स्ट है कि सरदार के कार्य, आखिर सरदार के क्या क्या कार्य थे? अनुष्ठान का संचालन, युद्ध का नेतृत्व करना, लड़ाई झगड़े विवाद को सुलझाना। सरदार अपने अधीन लोगों से भेंट लेता है, अपने समर्थकों में उस भेंट को बांट देता है। सरदारी में कोई अस्थायी सेना या अधिकारी नहीं होते। इन राज्यों के बारे में जानकारी प्राचीन तमिल संग्राम ग्रंथों से मिलती है और इन ग्रंथों में सरदारों के बारे में विवरण भी है। कई सरदार एवं राजा लंबी दूरी के व्यापार से भी राजस्व इकट्ठा करते थे। इसमें सातवाहन तथा शक राजा प्रमुख है। सरदार अपने अधीन भेंटों से कहते हैं कि सरदार अपने अधीन लोगों से भेंट लेता है, अपने समर्थकों में उस भेंट को बांट देता है। सरदारी में कोई अस्थायी सेना या अधिकारी नहीं होते। देविक राजा, देखिए देवी देवता की पूजा से राजा उच्च उच्च स्थिति हासिल करते थे। कुषाण शासक ने ऐसा किया। यूपी में मथुरा के पास माट के एक देवस्थान पर कुषाण शासकों ने विशाल काय मूर्ति स्थापित की। अफगानिस्तान में भी ऐसा किया। इन मूर्तियों के माध्यम से राजा खुद को देवतुल्य पेश करते थे। चलिए अब हमने यहाँ से आगे जितने भी हमने पॉइंट बताए थे ये सभी मौर्य काल से रिलेटेड थे। अब हम जानेंगे गुप्त काल। गुप्त काल सम्राटों का काल भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग कहा जाता है। गुप्त काल को भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। इस काल में अनेक मेधावी और शक्तिशाली राजाओं ने उत्तर भारत को एक छत्र के नीचे संगठित कर शासन की सुव्यवस्था तथा देश में समृद्धि व शांति की स्थापना की। डॉक्टर रामशंकर त्रिपाठी कहते हैं कि 200 वर्षों तक गुप्त सम्राटों ने संपूर्ण उत्तर भारत और उत्तर पश्चिम के प्रदेशों और को राजनीतिक एकता प्रदान की, विदेशी सत्ता से भारत को मुक्त करवाया। गुप्त काल के शासक तो प्रथम कौन था? श्री गुप्त था। उसके बाद आ गया घटोत्कच, घटोत्कच, उसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम, उसके बाद समुद्रगुप्त, उसके बाद रामगुप्त, उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय जिसको हम विक्रमादित्य भी कहते हैं, उसके बाद आया कुमार गुप्त और उसके बाद आया स्कंदगुप्त। तो गुप्तकालीन इतिहास की जानकारी के स्रोत कहाँ कहाँ से हमको गुप्तकालीन इतिहास की जानकारी मिलता है? साहित्य हो गया, अभिलेख हो गया, मुद्राएं, मोहरे, स्मारक, विदेशी यात्रियों के वृत्तांत से हमें गुप्तकालीन इतिहास की जानकारी प्राप्त होता है। साहित्य की अगर बात किया जाए तो विष्णु पुराण, वायु पुराण, ब्राह्मण पुराण, कालिदास द्वारा रचित रघुवंश व अभिज्ञान शकुंतलम, विशाखा दत्त का देवी चंद्रगुप्तम और मुद्रा राक्षस और सदक द्वारा रचित मृच्छकटिकम से भी मुझे गुप्तकालीन इतिहास का पता चलता है। अभिलेख, शिलाओं व ताम्रपत्रों पर अंकित अभिलेख से भी पता चलता है। समुद्रगुप्त के प्रयाग व एरन अभिलेख से भी पता चलता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के महरौली व अभिलेख से पता चलता है। कुमारगुप्त मिलसद अभिलेख, गढ़वा व मंदसौर अभिलेख से भी पता चलता है गुप्तकालीन की स्थिति के बारे में। स्कंदगुप्त के भीतरी कहोम गिरनार अभिलेख से भी पता चलता है। अब अगर स्मारक से भी पता चलता है, तिगवा जो जबलपुर का विष्णु मंदिर है वहाँ से भी पता चलता है। उसके बाद भूमरा व शिव मंदिर, नचन कुठार का शिव मंदिर, देवगढ़ का दशावतार मंदिर, भीतर गांव यानी कि कानपुर का ईंटों का मंदिर, स्कंद गुप्त की भीतरी स्तंभ, चंद्रगुप्त द्वितीय महरौली लोह स्तंभ दिल्ली। इससे हमें गुप्तकालीन स्थिति का पता चलता है, उसके इतिहासों का पता चलता है। अब है गुप्त काल तथा प्रशासन। वहाँ के गुप्त काल में कैसे प्रशासन हुआ करता था? प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के दरबार कवि हरिसेन ने संस्कृत में लिखी, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन करेगा प्रयाग प्रशस्ति किसने लिखा? तो हरिसेन ने लिखा। किस भाषा में? तो संस्कृत भाषा में लिखी। यह अभिलेख इलाहाबाद में अनेक स्तंभ पर लिखा गया है। इसमें समुद्रगुप्त की एक योद्धा, राजा, कवि, विद्वान के रूप में प्रशंसा की गई है। विभिन्न राजाओं के प्रति समुद्रगुप्त की नीतियाँ। अब जानेंगे कि समुद्रगुप्त जो राजा थे उसके जो नीतियाँ क्या क्या थे विभिन्न राजाओं के प्रति। तो आर्यावर्त उत्तर भारत में नौ राज्यों को अपने साम्राज्य में मिला लिया। दक्षिणवर्त में बारह शासकों को परास्त कर राज वापस लौटा दिया। कुषाण, शक तथा श्रीलंका के शासकों ने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की। पड़ोसी देश राज असम, तटीय बंगाल, नेपाल, उत्तर पश्चिम के कई गण समुद्रगुप्त के लिए उपहार लाते थे। समुद्रगुप्त को सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाया गया। समुद्रगुप्त की मां कुमार देवी लिच्छवी कन्या थी। समुद्रगुप्त के पिता समुद्रगुप्त प्रथम ऐसे गुप्त शासक थे जिन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि प्राप्त की थी। समुद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य के दरबार में कालिदास व आर्यभट्ट थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने पश्चिम भारत के शासकों को परास्त किया। इस काल के अनेक पद वंशानुगत हो गए। उदाहरण, हरिसेन अपने पिता की तरह महादंडनायक अर्थात यानी कि न्यायाधिकारी थे। कभी कभी एक ही व्यक्ति अनेक पदों पर होता था। उदाहरण, हरिसेन एवं महादंडनायक होने के साथ साथ कुमारामात्य तथा संघी विग्राहक यानी कि युद्ध व शांति मंत्री थे। स्थानीय प्रशासन व विकेंद्रीकरण की भी प्रकृति मौजूदी थी। नगरों के स्थानीय प्रशासन में मुख्य भागीदारी जैसे नगर श्रेष्ठी, मुख्य बैंकर, शहर का व्यापारी, सार्थवाह व्यापारियों के काफिलों का नेता था। प्रथम कुलिक मुख्य शिल्पकार था। कसयस्थ लिपिकों का प्रावधान था। भूमिदान तथा अन्य संभ्रांत ग्रामीण के विषय में अब जानेंगे। ये किसके विषय में जानेंगे? गुप्त काल के। ईस्वी की आरंभिक शताब्दियों से ही भूमिदान के प्रमाण मिलते हैं। इनमें से कई उल्लेख अभिलेखों में मिलता है। इनमें से कुछ अभिलेखों ABHILEKH पत्थरों पर लिखे गए थे, लेकिन अधिकांश ताम्रपत्रों पर खुदे होते थे, जिन्हें संभवतः उन लोगों को प्रमाण रूप दिया गया दिया जाता था जो भूमिदान लेते थे। भूमिदान के जो प्रमाण मिले वे साधारण तौर पर धार्मिक संस्थाओं या ब्राह्मणों को दिए गए थे। इनमें से कुछ ABHILEKH संस्कृत में थे। प्रभावती गुप्त आरंभिक भारत के एक सबसे महत्वपूर्ण शासक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। उसका विवाह दक्कन पठार के वाकाटक परिवार में हुआ, जो एक महत्वपूर्ण शासक वंश था। संस्कृत धर्मशास्त्रों के अनुसार महिलाओं को भूमि जैसी संपत्ति पर स्वतंत्र अधिकार नहीं था, लेकिन एक ABHILEKH से पता चलता है कि प्रमावती भूमि की स्वामी थी और उसने दान भी किया था। इसका कारण यह हो सकता है कि वह एक रानी यानी कि आरंभिक भारतीय इतिहास जी ज्ञात कुछ रानियों में से एक थी और इसलिए इसका यह उदाहरण ही रहा है। यह भी संभव है धर्मशास्त्रों को घर स्थान से पर समान रूप से लागू नहीं किया जाता हो। इतिहासकारों में भूमिदान का प्रभाव एक महत्वपूर्ण वाद विवाद का विषय बना हुआ है। जनता के बीच राजा की छवि कैसी थी? उस समय जनता के बीच राजा की छवि कैसी थी, इसके साक्ष्य ज़्यादा नहीं प्राप्त है। जातक कथाओं से इतिहासकारों ने पता लगाने का प्रयास किया। ये कहानियाँ मौखिक थी, फिर बाद में इन्हें पाली भाषा में लिखा गया। गंध तिंदु जातक कहानी प्रजा के दुख के बारे में बताया गया। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से उपज बढ़ाने के तरीका, उसके बाद उपज बढ़ाने के लिए हल का प्रयोग किया गया, लोहे की फाल का प्रयोग किया गया। यह भी उपज बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। फसल को बढ़ाने के लिए कृषक समुदाय ने मिलकर सिंचाई के नए नए साधन को बनाना शुरू किया। फसल की उपज बढ़ाने के लिए कई जगह पर तालाब, कुआँ, नहर जैसे सिंचाई साधन को बनाया गया, जो कि उपज बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। अब जानेंगे सिक्के और राजा के विषय में। तो सिक्के के चलन से व्यापार आसान हो गया। उस समय सिक्के के चलन से व्यापार आसान हो गया। चांदी तांबे के आहत सिक्के प्रयोग में लाए गए। ये सिक्के खुदाई में मिले हैं। आहत सिक्के पर प्रतीक चिन्ह भी हैं और सिक्के राजाओं ने जारी किए थे। शासकों की प्रतिमा तथा नाम के साथ सबसे पहले सिक्के यूनानी शासकों ने जारी किए। कहते हैं कि शासकों की प्रतिमा तथा नाम के साथ सबसे पहले सिक्के जो जारी किए थे वो था यूनानी शासकों ने जारी किया था। सिक्के के सोने के सिक्के सर्वप्रथम कुषाण राजाओं ने जारी किया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मूल्यकन वस्तु के विनिमय में सोने के सिक्के का प्रयोग किया जाता था। दक्षिण भारत में बड़ी ता, तादाद में रोमन सिक्के मिल हैं। सोने के सबसे आकर्षक सिक्के गुप्त शासकों ने जारी किए। कहते हैं कि सोने के सबसे आकर्षक सिक्के जो है ये गुप्त शासकों ने जारी किए हैं। अब जानेंगे अभिलेखों की साध्य साध्य सीमा। तो हल्के ढंग से उत्कीर्ण अक्षर, कुछ अभिलेखों में अक्षर हल्के ढंग से उत्कीर्ण किए जाते हैं जिनसे उन्हें पढ़ना बहुत मुश्किल होता है। कुछ अभिलेखों के अक्षर लुप्त, कुछ ABHILEKH नष्ट हो गए हैं और कुछ अभिलेखों के अक्षर लुप्त हो चुके हैं जिनकी वजह से उन्हें पढ़ पाना बहुत मुश्किल होता है।
वास्तविक अर्थ समझने में कठिनाई, कुछ अभिलेखों में शब्दों के वास्तविक अर्थ को समझ पाना पूर्ण रूप से, से संभव नहीं होता, जिसके कारण कठिनाई उत्पन्न होती है। अभिलेखों में दैनिक जीवन के कार्य लिखे हुए नहीं होते हैं। कहते हैं कि अभिलेखों में दैनिक जीवन के कार्य नहीं लिखे होते हैं। अभिलेखों में केवल राजा महाराजा की और मुख्य बातें लिखी होती है, जिससे हमें दैनिक जीवन में आम लोगों के बारे में, दैनिक कामों के बारे में पता चलता है।
हाँ।
अभिलेख बन बनवाने वाले के विचार, अभिलेख को देखकर यह पता चलता है कि जिसने अभिलेख बनाया है उसका विचार किस प्रकार से है और इसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। तो मेरे साथियों, आ, इस चैप्टर में जितने भी मेन मेन पॉइंट थे हमने इसका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन किए हैं। बाकी ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में। नेक्स्ट जो चैप्टर है मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें नेक्स्ट चैप्टर का पूरे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूंगा। बाकी अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप झट से इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।